गुछ साभ, इन्होंने हमारी पार्टी जयूइन की, और इंशाओला सारे हमने अपने जो हमारी इलेक्षण कमीटी, जो बनी है, इलेक्षन के लिए, उनके साथ बशवरा करके, हमने फैसला किया है, कि जड़ी बल से हमारे candidate होंगे इंशाला और हम चाते हैं कि जो शहरी स्रीनगर में हम ऐसे candidate थे जो अच्छे हो पड़े लिखे हो दिंदार हो क्योंकि स्रीनगर के साथ मुफ्ती साथ को खास अकीदत थी और मुफ्ती साथ को आपको याद होगा कि जो आखिरी दोरा था वो भ बहुत जादा हैं बहुत मुश्किलात हैं यहां गरीबी भी बहुत है एक एक गर में चार चार फैमिलीज रहते हैं इसके लिए भी मुफ्ती साथ का एक प्रोग्राम था कि इनको बाहर ले जाएंगे मगर आप हमारा अगर इन्शाला हमारी सरकार बनी तो वी विल गो वर् दोर करेंगे और और शेहरी स्रे नगर में भी बहुत इंदे स्किम से बना है कि जो मुद्य साथ को एक ऑ्रादा था स्रे अगर को लेकर ninja है कि वह सब्सक्ति गवर्ण rights कर ने यह भी हमें यहां सरी नगर को डिवालफ करने में कूरा अपना रोल अदा करेंगे मैं तो कहती हूं कि आप किसी को लोगों को जेल में बंद कर सकते हो पर ख्यालात को जेल में नहीं पर ख्यालात की जंग है जो हमुरियत में ख्यालात की जंग होती है और जो ख्याल बेटर होता है वो प्रिवेल अपॉन होता है तो इसलिए मैं समझती हूं कि बहुत देर कर द जो हमारे जो हमारे लोग ने को सी जिल में तो रावं आउम जो फंश क Nicht इसके हमारे नवजोन आपर नोग नीए आमड़ावान हमारे जेल में बंद हैं ने की बाति हालत सब्छकेंद नोगों बहुत Reg कि आप बार बार कहते हैं कि हम जमु कश्मीर के लोगों के साथ रीकंसिलेशन चाहते हैं तो मैं कहते हूं जेलों के दरवाजे खोल दीजे तो रीकंसिलेशन का एक सिल्सला शुरू हो जाएगा। अमर साब ने खुद कहा कि मुझे चपरासी की ट्रांसफर के लिए गौर्णर साब के दर्वाजे पे जाना पड़ेगा। मुझे चपरासी की ट्रांसफर के फिकर नहीं है। मगर मैं वो वजीर अला रही हूं जिसने बीजेपी की सरकार के साथ सरकार चलाई बारह हजार नौजवानों के फायर वापस ले किया आज आप ऐसा कर सकते हो। हमें क्या है। अगर आज वो चीफ मिनिस्टर बनके एक फायर वापस नहीं ले सकती तो फिर क्या करना है इसी चीफ मिनिस्टर को। नहीं देखिए मैं तो फारुक साब आपने उन से पूछना चाहिए था ही कि उन्हें ऐसा क्यूं कहा मेरे खायर मैं नाउमीदी कुफर है और पीडीपी बड़े मसले के लिए लड़ रही है। जैसे आपको पता है कि पीडीपी बाहित एक जमात है जो एजन्डा लेकि आती है उसको इंप्लिमेंट करती है। जब हम 2002 में सरकार बनी हमने कहा था हम पोटरा खत्म करेंगे हमने किया। उसके बाद हमने बोला हम रास्ता खोलेंगे हमने मुझणफराबाद रावला कोड हमने कहा हम बात्चीत कराएंगे तो वाजब्आ हड़वाणी की बात्चीत के लिए लुट से कराई। तो हम तो अपने एजंडा पर चलते हैं और आज भी हमारा एजंडा है कि मसले कश्मीर मसला है उसको आप इगनोर निक कर सकते हैं तो उसको हल करने के लिए जो 370 है उसको भी रस्टोर करना बहुत जुरूरी हो जाए हैं हम तो हमेशा केली लड़े हैं 99 से जब से हमारी जमार बनी है हम तो हमेशा केली लड़े है और लोगों के सारे लड़े है लोगों को की तकलीफें दूर करने के लिए लड़े मैं तो कंговर्षमिर थी cLP लीड़ो ती, मुफ्तिसाइड मेंबर पार्लिमेंट हैं तो हमने छोड क एक ऐसा प्लैटफॉर्म पीडीपी बनाई जिसका काम है जिसका बेसिक एजंडा है जुमू कश्मीर को एक बाइजद दौर में लाना एक पीस पे डिगनीटी देना तो हम उस एजंडे को लें के चले हमारे साथ कोई चलता है नहीं आता है लोग हमारे साथ होने चाहिए हूं कि लोगों को जेलों में बंद करना एंप्लॉइस को बिला वज़ा नोकलियों से निकालना उन से ये हग भी छीन लेना वो अदालत में जाएंगे तो डर्ड लगता है उनको के हमें जेल में न डाल दें जर्नलिस्ट को यूए पी के अंदर बंद करना तुमें किनी एक खैल कि जंग है जिसको आप इस तरह नहीं जीत सकते आप ताकत के बल्बोते पर जम्हु कश्मीर का जो मसला है उसको हल नहीं कर सकते आपको रीकंसिलेशन रीच आउट करना पड़ेगा यहां के लोगों के साथ उसके बगार कोई चारा नहीं मेरे खल में यह जो शबीर शाह सा उसका किस तरह का इंपैर्टिक वीडी पर है क्योंकि कल खोड़े से उसके एक जल्किया हमें पुनवामों में कि पहली बात तो मैं यह कहना चाहूंगी कि जो जमात को लेके फारुक साब ने बयान दिया है तो मैं समझती हूं कि यह कोई पहली बार ऐसा रिलेशन्शिप न कि हमारे हजारους, लाकाँ गर जडर गे हजारु नौजवान हमारे शेहिद हो गए क्योंकि उस वकत भी जमात-सलामी को कहिए या मफ को कहिए उनको बाहर रखने के लिए एस aíम्मीली से ने की बहुत बड़े पैमानें पर इनुनेeftा दादली की जिसका आज भी हमारे कबरि की जवरोती दूसरा जान तक Congress और एंसी की एलाइन्स की बात है। मैंने पहली भी कह कह है हमारा एक एजंडा है जब ही हम एलाइंस करते हैं देखें जब पीडीपी ने Congress की से एलाइंस की नाइन 2002 में हमारा एक एजंडा था, पोटाग खतम करना, बातचीत करना, लोगों को जेलू से रहा करना, जिसमें हमने गिलानी साब को रहा किया, आज आप सोच सकते हैं ऐसा, बड़े-बड़े शबीर शाह साब को, यसीन मिलिक साब को रहा किया, तो हमारा एजंडा था, उसके पाकिस्तान से बात करनी, आपको हुरियत से बात करनी, आपको पावर प्रजेक्ट वापस करनी, और भी कई चीज़े था, और रास्ते खोलने हैं, यानि उस उस भी हमारे पास एजंडा था, तो जब ये कांग्रोसर N.C. की आपस में इनका एलाइंस होता है, तो ये कुरसी के लिए होता है, तो अगर मुफ्ती साब को कुरसी चाहिए होती, 2014 में नेशनल कॉंफरेंस भी आफर कर रही थी, कॉंग्रोस भी आफर कर रही थी, तो मेरे खाल में एलाइंस PDP के लिए जो हमारा एजंडा वो सब जड़ा जूरी है, और अगर N.C. और कॉंग्रोस का जो मेल है, वो एजंडा के लिए थी, और आपको पता है, मेरे खाल में एक हिस्ट्री है, जब जब PDP और कॉंग्रस जब हमारे मिले तो हमने लोगों के लिए काम किये, हमने लोगों को एक राहत भी, हीलिंग टाल दिया, जब हम BJP सरकार से मिले तो मैंने 12,000 नौज़ानों की मैंने लेटर इन्वाइट किया, मैंने लेटर इन्वाइट किया, मैंने मुल्क से एक बहुत बड़ा डेलिगेशन मिलाया बाद शीद के लिए, मैंने वो सब कुछ किया जो हमारे एजंडे में था, वागर जब इनकी हुई तो मगूल बट को फासी, 87 में चोरिया, जिसका नतीज़ा माज देख रहे हैं, उसके बाद दुबारा अवजल गूरु को फासी, तो यह तो आवज लोगों के सामने सारा है, क्या होता है, क्या होता है, मैं आजब शेरिंग में एलाइंस पे नहीं एकिये रखते हैं, हम एजंडे भी एकिये रखते हैं, मैं यूए ज़स मालूम नहीं है क्यों कोन आया कब आया तो मुझे कैस के बारे में कोई इंफरमिशन नहीं, थैंक यू